हेलो फ्रेंड्स, मैं नितिन और स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल इन्फोटेक ऑफिशियल में। एनएसएपी यानी कि नेशनल सोशल असिस्टेंस प्रोग्राम एक ऐसा प्रोग्राम है जो कि आपको अलग अलग तरीके की Pension scheme में अप्लाई करने का मौका देता है। एनएसएपी के तहत आप कई तरीके की Pension scheme में ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन प्रोसेस के माध्यम से अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि Indira Gandhi disability pension scheme, इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ Indira Gandhi old age pension scheme में आप अप्लाई कर सकते हैं या फिर नेशनल फैमिली बेनिफिट स्कीम में भी आप आवेदन दे सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Indira Gandhi national widow pension scheme के बारे में। ये स्कीम विडोज महिलाओं के लिए है, यानी कि जिनके हस्बैंड की डेथ हो चुकी है और वो गरीबी रेखा से नीचे रह रही हैं, ऐसे में उनको अपना गुजर बसर करने के लिए पेंशन की ज़रूरत पड़ती है, जो कि गवर्नमेंट की तरफ से उनको प्रदान की जाती है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप Indira Gandhi national widow pension scheme में अप्लाई कर सकते हैं, आपको यहाँ पे क्या-क्या बेनिफिट मिलेंगे, एलिजिबिलिटी क्या-क्या है, यानी यहाँ पे कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, आपको एप्लीकेशन फॉर्म को कम्प्लीटली किस तरीके से फिल करके सबमिट करना है, ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही प्रोसेस यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए बिना देर के इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल आइकॉन को ऑल पे दबाकर सेट कर लें, ताकि कोई भी नई वीडियो अपलोड हो तो उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो Indira Gandhi national widow pension scheme के बारे में जानने के लिए और अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको माई स्कीम पोर्टल पे विजिट करना होगा। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस पोर्टल पे आप गवर्नमेंट की किसी भी स्कीम के बारे में आके जानकारी ले सकते हैं। आपको यहाँ पे सर्च बॉक्स में टाइप करना है Indira Gandhi national widow pension scheme, आपको फर्स्ट नंबर पे ऑप्शन मिल जाएगा, इसी पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आप नेक्स्ट पेज में आ जाएंगे, जिसमें Indira Gandhi national widow pension scheme के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिल जाएगी। Details, benefit, eligibility, exclusion, application process, document कौन-कौन से लगेंगे, सभी चीज़ें इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। और उसके बाद आपको बताऊंगा कि आपको ऑनलाइन अप्लाई किस तरीके से करना है। यहाँ पे सबसे पहले बात करेंगे डिटेल्स की। Indira Gandhi national widow pension scheme ministry of rural development government of India के द्वारा चलाई जाती है। अगर बेनिफिट की बात करें तो यहाँ पे 40 से उनासी साल के बीच की जो विडोज़ होती हैं, यानी जो विधवा महिलाएं होती हैं, उनको तीन सौ रुपये पर मंथ दिए जाते हैं। साथ ही साथ 80 साल या फिर उससे ऊपर एज होने पे आपको पाँच सौ रुपये पर मंथ यहाँ पे दी जाते हैं। यहाँ पे केवल विडोज़ ही अप्लाई कर सकती हैं। अगर एलिजिबिलिटी की बात करें तो यहाँ पे नीचे आपको कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है। Indira Gandhi national widow pension scheme के तहत जो आपकी एज होनी चाहिए वो 40 से उनासी साल के बीच में होनी चाहिए। केवल विडोज़ यानी विधवा महिलाएं ही यहाँ पे अप्लाई कर सकती हैं। साथ ही साथ यहाँ पे अगर आप गरीबी रेखा से नीचे रह रही हैं तभी आप अप्लाई कर सकती हैं। गरीबी रेखा से जो ऊपर हैं वो यहाँ पे स्कीम के तहत एलिजिबल नहीं है, अप्लाई नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे आपको बताया गया कि आपकी पेंशन कब बंद कर दी जाएगी, इस संबंध में आपको जानकारी दी गई है। In case of remarriage of widows, यानी विडोज़ की अगर रीमैरिज हो जाती है, अगर विधवा महिला दोबारा से विवाह कर लेती है तो यहाँ पे आपकी पेंशन वो बंद कर दी जाएगी। साथ ही साथ अगर आप गरीबी रेखा से ऊपर आ जाते हैं तो भी आपकी पेंशन यहाँ पे बंद कर दी जाएगी। तो इस चीज़ का भी यहाँ पे आपको ध्यान रखना है। अगर एप्लीकेशन प्रोसेस की बात करें तो आप ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही तरीकों से अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन प्रोसेस इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताने वाला हूँ।
ऑफलाइन प्रोसेस के बारे में भी आपको यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दी गई है। अगर ऑनलाइन प्रोसेस की बात करें तो आप उमंग ऐप से अप्लाई कर सकते हैं या फिर उमंग का जो ऑफिशियल पोर्टल है जिसका लिंक यहाँ पे आपको दिया गया है, इससे भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप ऑफलाइन अप्लाई करना चाहें तो वो भी आप कर सकते हैं। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो आपको अपने ग्राम पंचायत या फिर जो ब्लॉक ऑफिस होते हैं वहाँ पे जाना होगा। वहाँ पे आपको बताना है कि आपको Indira Gandhi national widow pension scheme के तहत अप्लाई करना है। वहाँ पे आपको एप्लीकेशन फॉर्म दिया जाएगा, उसको फिल करके आपको document अटैच कर देने हैं। इसी तरीके से अगर आप शहरी क्षेत्र से हैं तो आप अपनी म्यूनसिपैलिटी या फिर म्यूनसिपल काउंसिल में जा सकते हैं, वहाँ पे ऑफिस में जा सकते हैं और वहाँ पे आपको एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर देना है। उसके बाद जब आपकी सभी डिटेल वेरीफाई हो जाती हैं, सभी प्रोसेस पूरा हो जाता है, तो आपको पेंशन पासबुक भी इशू की जाती है एनएसएपी की तरफ से। यहाँ पे जितने भी लोग यहाँ पे इस स्कीम के तहत पेंशन प्राप्त करेंगे उनको अलग से एक पेंशन पासबुक भी दी जाएगी जिसमें आपकी सभी डिटेल होगी। आपको पेंशन जो भी मिलेगी उसकी सभी डिटेल यहाँ पे इस पेंशन पासबुक में मेंशन होगी। डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो यहाँ पे आपको अपने हस्बैंड का डेथ सर्टिफिकेट देना होगा, साथ ही साथ बीपीएल कार्ड भी आपको यहाँ पे देना होगा। साथ ही साथ यहाँ पे आपको एज प्रूफ का भी एक डॉक्यूमेंट देना होगा जिसमें आप अपना बर्थ सर्टिफिकेट दे सकते हैं। वो नहीं है तो यहाँ पे आप अपना स्कूल का कोई सर्टिफिकेट दे सकते हैं जिसमें आपकी एज का प्रूफ हो, यानी आपकी डेट ऑफ बर्थ मेंशन हो, वो आप यहाँ पे दे सकते हैं। अगर वो भी नहीं है तो यहाँ पे आप अपना राशन कार्ड या फिर ईपीआईसी यानी कि वोटर आईडी कार्ड भी दे सकते हैं। यहाँ पे आपको कुछ क्वेश्चन आंसर दिए गए हैं जिसमें स्कीम के बारे में और भी इंफॉर्मेशन आप ले सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि स्कीम के तहत आपको ऑनलाइन अप्लाई किस तरीके से करना है। अगर आप एलिजिबल हैं और अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको इसी पोर्टल पे एक लिंक दिया गया है। यहाँ पे आप एप्लीकेशन प्रोसेस में ऑनलाइन के सेक्शन में आएंगे और यहाँ पे आपको ये वाला लिंक मिल जाएगा, इसी पे आपको क्लिक कर देना है। लिंक पे क्लिक करने के बाद आप इस वाले पेज पे आ जाएंगे। अगर आपने उमंग पोर्टल पे पहले से कोई अकाउंट नहीं बना रखा है तो यहाँ पे आपको रजिस्टर हेयर के ऑप्शन पे क्लिक करके अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। अकाउंट क्रिएट हो जाने के बाद में यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर और एम पिन एंटर करके लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद में आप उमंग पोर्टल के डैशबोर्ड पे आ जाएंगे। ऊपर आपको एक सर्च बॉक्स देखने को मिलेगा, यहाँ पे आपको सिंपली टाइप करना है NSAP। Type करने के बाद में जैसे ही आप यहाँ पे सर्च करेंगे तो आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, NSAP beneficiaries और NSAP। तो आपको सेकंड नंबर पे जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है इसी पे क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पे आपको national social assistant programme NSAP का ऑप्शन मिलेगा, इस पर एक बार क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे NSAP के माध्यम से आप Indira Gandhi national widow pension scheme और अन्य तीन स्कीम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपको अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन दिया गया है। बेनिफिशरी का पेमेंट स्टेटस आप अप्लाई करने के बाद में यहाँ पे चेक कर सकते हैं। जब आपको पेंशन मिलनी प्राप्त हो जाएगी तो यहाँ से आप अपनी पेमेंट का स्टेटस भी चेक कर पाएंगे। तो अप्लाई करने के लिए यहाँ पे आपको अप्लाई नाउ के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद में आपके सामने एक एप्लीकेशन फॉर्म ओपन होकर आ जाता है जिसमें आपको अपनी सभी डिटेल एक एक करके फिल करनी होगी। सबसे पहले तो यहाँ पे आपको स्कीम नेम को सिलेक्ट करना है। यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिखाई देंगे। फर्स्ट नंबर पे जो ऑप्शन आपको दिया गया है वो है Indira Gandhi national disability pension scheme.
साथ ही साथ जो सेकंड ऑप्शन दिया गया है वो है यहाँ पे Indira Gandhi national old age pension scheme, इसके अलावा Indira Gandhi national widow pension scheme और नेशनल फैमिली बेनिफिट स्कीम। तो इस वीडियो में हम Indira Gandhi national widow pension scheme के बारे में बात कर रहे हैं, तो आपको थर्ड नंबर वाले ऑप्शन को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पे आपको अपनी स्टेट को सिलेक्ट कर लेना है, डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर लेना है, एरिया सिलेक्ट करेंगे अर्बन या फिर रूरल। इसी तरीके से आपकी जो सब डिस्ट्रिक्ट, ग्राम पंचायत है, विलेज है, ये सभी चीज़ें आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेनी है। यहाँ पे आपको अपना फुल नेम लिखना है, जो भी आपका नेम आपके डॉक्यूमेंट्स में दिया गया है वही नेम यहाँ पे आपको लिख देना है। उसके बाद में यहाँ पे आपको अपने हस्बैंड या फिर फादर नेम को लिखना है, अपना जेंडर यहाँ से सिलेक्ट करना है, आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो कैलेंडर में से आपको सिलेक्ट कर लेनी है। जैसे ही आप अपनी डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करते हैं तो आपकी एज यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ जाती है। यहाँ से आपको अपनी कास्ट को सिलेक्ट करना है, सभी कैटेगरी की महिलाएं यहाँ पे अप्लाई कर सकती हैं। साथ ही साथ यहाँ पे जो भी आपका कम्युनिकेशन एड्रेस है, अपना पूरा एड्रेस यहाँ पे आपको टाइप करके लिखना है। उसके बाद में आपके एरिया का जो भी पिन कोड होगा वो पिन कोड यहाँ पे आपको लिख देना है। ये सभी डिटेल फिल करने के बाद नीचे आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आपको अपनी अकाउंट डिटेल एंटर करनी है, जिसमें सबसे पहले बेनिफिशियरी नंबर का आपको ऑप्शन दिया गया है। इसे फिल करना मैंडेटरी नहीं है तो ये आप ऐसे ही छोड़ सकते हैं। बेनिफिशियरी नंबर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो इसे आपको खाली छोड़ देना है। यहाँ पे आपको अपना एक मोबाइल नंबर एंटर करना होगा। उसके बाद यहाँ पे थर्ड नंबर पे आपको पेमेंट मोड को सिलेक्ट करना होगा, यानी जो भी पेंशन आपको प्राप्त होगी वो आप किस तरीके से लेना चाहते हैं। यहाँ पे आप बैंक अकाउंट में अपनी पेंशन ले सकते हैं, कैश ले सकते हैं। अगर आपका अकाउंट पोस्ट ऑफिस में है तो उस अकाउंट में आप ले सकते हैं, या फिर पोस्ट ऑफिस के मनी ऑर्डर के द्वारा भी यहाँ पे आप पेंशन प्राप्त कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे बैंक अकाउंट के ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। सबसे पहले आपसे पूछा जा रहा है कि क्या आपको बैंक का आईएफएससी या फिर ब्रांच पता है। अगर आपको आईएफएससी या ब्रांच के बारे में इंफॉर्मेशन है तो यहाँ पे आपको येस को सिलेक्ट करना है। अपनी स्टेट को सिलेक्ट करेंगे जिसमें भी आपका बैंक अकाउंट है उस स्टेट को यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करेंगे, अपने बैंक का नेम, जो भी आपके बैंक का नेम है जैसे पंजाब नेशनल बैंक या फिर एसबीआई या फिर कोई अन्य बैंक है तो यहाँ पे अपने बैंक का नेम आपको एंटर करना है। उसके बाद में आपकी ब्रांच का नेम यहाँ पे आपको एंटर करना है, जो भी आपकी शाखा है उसका नेम एंटर करेंगे। बैंक टाइप यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पे आपको अपना बैंक अकाउंट नंबर एंटर करना है। बैंक अकाउंट की सभी डिटेल आपको अच्छे से एक बार दोबारा से चेक कर लेनी है कि जो भी डिटेल आपने फिल की है वो सही है। उसके बाद में यहाँ पे आपको नेक्स्ट कर देना है। लास्ट में थर्ड नंबर पे आपको यहाँ पे आधार वेरिफिकेशन की डिटेल देनी होगी। बिना आधार वेरिफिकेशन के यहाँ पे इस पेंशन को आप प्राप्त नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले तो आपको अपना नेम एंटर करना है जैसा कि आपके आधार कार्ड में दिया गया है। उसके बाद में यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर फिल करना है। आधार नंबर फिल करने के बाद में यहाँ पे आपको उसे वेरीफाई कर लेना है। आपके आधार कार्ड के साथ में जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी फिल करके यहाँ पे आप अपने आधार नंबर को वेरीफाई कर लेंगे। तो ये जो रेड कलर का डॉट आपको दिखाई दे रहा है ये यहाँ पे ग्रीन हो जाएगा। उसके बाद में यहाँ पे आपको अपनी एक फ़ोटो अपलोड कर देनी है जिसका फाइल साइज़ पचास के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और वो J P G, J P E G या फिर पी एन जी फॉर्मेट में होनी चाहिए। ये सभी चीज़ें कंप्लीट करने के बाद में यहाँ पे आपको सबमिट करने से पहले प्रीव्यू के ऑप्शन पे क्लिक करके अपनी सभी डिटेल अच्छे से चेक कर लेनी है।
आपने एप्लीकेशन फॉर्म में जो भी डिटेल फिल की है वो अगर सही है तो लास्ट में आपको यहाँ पे सबमिट का बटन दिया गया है, इस पर क्लिक करके आपको एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे सबमिट करते हैं तो आपको एक एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगा जिसको आपको अपने पास में संभाल के रख लेना है। एप्लीकेशन फॉर्म को कम्प्लीटली फिल करने के बाद में एप्लीकेशन नंबर जो आपने अपने पास में संभाल के रखना है आपको उसका प्रिंट आउट ले लेना है। साथ ही साथ जो document की लिस्ट यहाँ पे आपको दी गई है, जैसे कि यहाँ पे हस्बैंड का death certificate, BPL card, age proof, ये आपको अपने साथ में रखना है। अपने आधार कार्ड की कॉपी, साथ ही साथ जो आपकी बैंक की पासबुक है उसकी कॉपी आपको अपने साथ में रखनी है। ओरिजिनल और कॉपीज़ दोनों ही आपको अपने साथ में रखने हैं। और अगर आप शहरी क्षेत्र से हैं तो आपको अपने म्यूनसिपैलिटी या फिर म्यूनसिपल काउंसिल के ऑफिस में जा कर के वहाँ पे आपको बताना है कि आपने ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर दिया है। वहाँ पे आपसे जो भी डॉक्यूमेंट्स मांगे जाते हैं वो आपको वहाँ पे सबमिट कर देने हैं। उसके बाद में आपका वेरिफिकेशन प्रोसेस यहाँ पे स्टार्ट कर दिया जाता है। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो आप अपने ग्राम पंचायत में जाइए या फिर ग्रामीण क्षेत्र में ब्लॉक ऑफिस बने होते हैं वहाँ पे जाके आपको अपने सभी डॉक्यूमेंट सबमिट कर देने हैं। में सभी वेरिफिकेशन प्रोसेस कंप्लीट होगा तो आपके दिए गए बैंक अकाउंट में पोस्ट ऑफिस या फिर बैंक अकाउंट जो भी आपने दिया होगा वहाँ पे आपकी पेंशन मिलनी आपको स्टार्ट हो जाती है। तो अगर आप भी Indira Gandhi national widow pension scheme में अप्लाई करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप कंप्लीटली वॉच कर सकते हैं। इस वीडियो में मैंने आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दी है किस तरीके से आपको अप्लाई करना है, benefits, eligibility, application process, document कौन-कौन से लगेंगे, ये सभी चीज़ें इस वीडियो में मैंने मेंशन कर दी है। उम्मीद है आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। साथ ही साथ इसी तरीके की और भी यूज़फुल वीडियो आपको मिल सकें इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन को ज़रूर दबा दें। चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही। मैं आपसे मिलूंगा एक और नई वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।